पृथ्वी पर लगातार बढ़ रही आबादी के कारण पृथ्वी पर मौजूद रिसोर्सेज और लैंड एरिया कम पड़ रहा है। पृथ्वी पर जनसंख्या के बढ़ने की दर तेज़ गति से बढ़ रही है। ऐसे में ज़रूरी है कि हम सौरमंडल के किसी दूसरे प्लैनेट पर शिफ्ट होने की तैयारी करें। इसी वजह से पिछले कुछ दशकों से वैज्ञानिक सौरमंडल के ऐसे ग्रहों को ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं जहाँ हालात पृथ्वी जैसे हों और जहाँ भविष्य में इंसान रह सके। हमारे सोलर सिस्टम में ऐसी बहुत सारी जगह मौजूद हैं, जैसे चाँद, मंगल ग्रह और शनि ग्रह का चाँद टाइटन। लेकिन इन ग्रहों पर रहने के लिए वहाँ काफ़ी मॉडिफिकेशन की ज़रूरत है, क्योंकि ये प्लैनेट अंतरिक्ष के बहुत ही एक्सट्रीम इलाकों में मौजूद हैं। हमारी ये यात्रा चंद्रमा से ही शुरू होगी, क्योंकि बाकी ग्रहों के मुकाबले पृथ्वी और चंद्रमा की दूरी काफ़ी कम है, जहाँ बार बार जाना आसान होगा। इसके साथ ही वैज्ञानिक मंगल ग्रह पर भी इंसानी बस्तियाँ बनाने के सपने देख रहे हैं। अभी तक हम मंगल ग्रह पर पहुँचने के करीब भी नहीं हैं, लेकिन इसके लिए कोशिशें ज़रूर की जा रही हैं। The curiosity rover मंगल ग्रह पर भेजे जाने वाले फेमस अंतरिक्ष यानों में से एक है। इस रोवर ने वैज्ञानिकों को मंगल ग्रह के बारे में बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी। ये रोवर 6 अगस्त 2012 को मंगल की सतह पर लॉन्च हुआ था। वैज्ञानिकों ने इसे बहुत ही बारीकी से डिज़ाइन किया था, जिस वजह से इसने लैंड होने के बाद जल्द ही अपना काम शुरू कर दिया था। इसने वहाँ की तस्वीरें पृथ्वी पर मौजूद टीम को भेजी। इसने मंगल ग्रह की मिट्टी का सैंपल कलेक्ट किया, जिससे पता चला कि अरबों साल पहले जहाँ पानी मौजूद था। The curiosity rover ने वहाँ सेडिमेंट्री रॉक्स की खोज की। ये वैज्ञानिकों के लिए एक बहुत बड़ी खोज थी। मंगल ग्रह पर लोहे की मात्रा बहुत ज़्यादा है। आपको जानकर हैरानी होगी कि मंगल का लाल रंग भी लोहे के कारण ही है। यहाँ पर आयरन ऑक्साइड भारी मात्रा में मौजूद है। वैज्ञानिकों का कहना है कि शुरू में मंगल ग्रह नीले और भूरे रंग का होगा, लेकिन जियोलॉजिकल फैक्ट्स के कारण इसका रंग बदलकर लाल हो गया और इसी के साथ यहाँ से पानी भी खत्म हो गया और ये एक बंजर ग्रह बन गया। रिसर्च से पता चला कि जिस जगह पर the curiosity rover काम कर रहा था वहाँ कभी पानी मौजूद था। ये पानी पृथ्वी पर मौजूद नदियों की तरह ही बहता था। इसी बहते पानी की वजह से मंगल ग्रह पर सेडिमेंट्री रॉक्स फॉर्म होते हुए दिखाई देते हैं। ये पृथ्वी पर भी होते हैं, क्योंकि मंगल पर भी पानी बहता होगा, इसी वजह से यहाँ सेडिमेंट्री रॉक्स फॉर्म होते हैं। इस रिसर्च से अनुमान लगता है कि मंगल ग्रह पर किसी समय जीवन मौजूद होगा। मंगल ग्रह के पास वायुमंडल ना होने के कारण वहाँ का पानी इवेपोरेट होकर स्पेस में चला गया, क्योंकि एटमॉस्फेयर ना होने के कारण सूरज से आने वाली हार्मफुल रेडिएशंस मंगल की सतह को डायरेक्ट हिट करती हैं।
इस रोवर द्वारा की डिस्कवरी से Mars पर एलियन लाइफ होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। The curiosity rover को वहां ऑर्गेनिक कंपाउंड मिलते हैं जो मिलकर किसी जीव को बनाते हैं। हालांकि वहां जीवन होने के कोई पक्के सबूत नहीं हैं। वीडियो में दी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।